सिंदेवाही तालुका के खंडाला गांव में रविवार को एक चरवाहे पर बाघ ने हमला किया, जिसमें उसकी मृत्यु हो गई। मृतक का नाम अनिल पांडुरंग सोनूले बताया गया। तालुका में बाघ के हमले से लोगों में दहशत फैली हुई है। दो दिन पहले सिंदेवाही के इंदिरा नगर इलाके के पास बाघ के हमले से दो बैलों की मौत और एक बैल घायल हो गया था। पाँच दिन पहले मोहाड़ी में एक व्यक्ति बाघ के हमले में घायल हो गया था। आठ दिन पहले टेकरी गांव में एक बैल को गौशाला में घुसकर मार डाला गया था। ये घटनाएं अभी भी ताज़ा थी कि 36 वर्षीय अनिल पांडुरंग सोनूले खंडाला गांव के पास खरकाला नाला क्षेत्र में मवेशी चराने गए थे। रविवार 19 सितंबर लगभग तीन बजे पट्टेदार बाघ ने हमला कर उन्हें मौके पर ही मार डाला। सिंदेवाही तालुका के अधिकांश हिस्सों में किसान चिंता की स्थिति में है, क्योंकि इस क्षेत्र में बाघों का प्रकोप है। खंडाला के चरवाहों ने बाघों के डर से मवेशियों को चराना बंद कर दिया था। सुरक्षा के लिए मवेशियों को घर पर रखा गया था। गांव वालों ने सभा बुला के हर दिन तीन व्यक्ति मवेशियों को चराने जंगल जाएंगे ऐसा निर्णय लिया। रविवार को अनिल पांडुरंग सोनुले, गजानन कुमरे और विलास कुमरे मवेशियों को जंगल ले गए। धूप के कारण अनिल सोनोले पास के पेड़ की छांव में आराम करने बैठ गए। तब बाघ ने अचानक उन पर हमला कर दिया और उसे मौके पर ही मरने के बाद करीब 30 से 40 मीटर की दूरी तक घसीटा। घटना से पहले खंडाला जंगल के बाघ ने एक बकरी पर हमला कर उसे मौके पर ही मार डाला। घटना की जानकारी मिलते ही रत्नापुर बीट की रेंजर जेएस वैद्य और पांच अन्य पंचनामा के लिए घटनास्थल पर गए तो बाघ वहीं बैठा था। उसी दिन रविवार तड़के करीब दो बजे सदाशिव मोहल्ले की बकरी को बाघ ने मार डाला। सभी घटनास्थल आसपास होने के कारण गांव वालों में दहशत फैली हुई है। BCN NEWS के लिए सिंदेवाही से संवाददाता की रिपोर्ट।